Good morning students. Today in this video we'll start a new topic that is bar graph. Representation of information in graph is called bar graph. जब किसी भी इंफॉर्मेशन को हम ग्राफ में रिप्रेजेंट करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? बार ग्राफ कहते हैं। You all must have seen the graph paper. जब कोई भी इंफॉर्मेशन ग्राफ में रिप्रेजेंटेड रहता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? बार ग्राफ कहते हैं। तो आज का, आज हम ये जानेंगे कि कोई भी जब इंफॉर्मेशन ग्राफ में रिप्रेजेंटेड है तो उसे हमें आंसर कैसे करना रहता है। जब उस पर बेस्ड क्वेश्चंस रहते हैं तो उसमें हमें, उसे हमें आंसर कैसा करना होता है। तो जब भी अगर हमें ग्राफ, तो यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल है। ग्राफ में हमेशा दो लाइंस रहते हैं, one is vertical line and one is horizontal line. ठीक है, तो यहाँ पे क्या ये ग्राफ बता रहा है? Amount of rainfall in four days. कितना अमाउंट ऑफ रेनफॉल हुआ फोर डेज में, that is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. तो एक लाइन पे क्या लिया? Number of days, names of days लिया, और दूसरे लाइन पे क्या लिया? अमाउंट ऑफ रेनफॉल लिया गया है। ये स्टार्ट हमेशा कहाँ से होता है? ज़ीरो से स्टार्ट होता है। तो ये जो न्यूमेरिकल वैल्यू है, यहाँ पे न्यूमेरिकल वैल्यू हॉरिजॉन्टल लाइन में लिया गया है। ठीक है, ज़ीरो से स्टार्ट हुआ, ज़ीरो, फिर फाइव, फिर ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five, fifty. ये these are the amount of rainfall and these are the number of names of days. दो लाइंस होते हैं, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। नेक्स्ट ग्राफ, उसी इंफॉर्मेशन को क्या किया गया है कि ऑपोजिट कर दिया गया है। वो सेम चीज़ वही है, amount of rainfall in four days. इसमें क्या किया गया है कि नेम्स ऑफ डेज को क्या रखा गया है? हॉरिजॉन्टल बार में रखा गया है, और अमाउंट ऑफ रेनफॉल को वर्टिकल लाइन में रखा गया है। Names of days horizontal line में है और amount of rainfall vertical line में है। तो हमेशा याद रखिए जो स्टार्ट होगा वो ज़ीरो से ही स्टार्ट होगा। ठीक है, see the example. Read the bar graph given and answer the following questions. यहाँ पे एक बार ग्राफ दिया हुआ है, किस चीज़ का है ये? Number of trees planted in a city in 2017। एक सिटी में कितने नंबर ऑफ ट्रीज 2017 में प्लांट किया गया। ठीक है, तो स्टार्ट हुआ क्या? नंबर ऑफ ट्रीज स्टार्ट हुआ ज़ीरो से, तो zero, twenty five, fifty, seventy five, hundred, one twenty five, one fifty, one seventy five, two hundred, two hundred twenty five. यहाँ पे बताया गया है स्केल किस चीज़ का लिया गया है, यहाँ पे स्केल दिया हुआ रहता है। One small division is is equals to five units.
यहाँ जो ज़ीरो से वन तक जो होगा, या ज़ीरो से स्टार्ट हुआ है, ये वन तक जो दिया हुआ है, क्या ये फाइव यूनिट्स है। That is ये टोटल बन के कितना हो गया? Twenty five that is five then ten fifteen twenty and then twenty five मतलब एक स्मॉल डिवीज़न जो है one small division is equals to five units ये एक छोटा जो स्मॉल डिवीज़न एक डिवीज़न जो है, वो फाइव यूनिट्स के बराबर है। और यहाँ पे नेम ऑफ़ ट्रीज दिए हुए हैं पीपल शातूत, बरगद, जामुन, अमलतस, नीम, अशोक, बबूल एंड गुलमोहर। ठीक है? यहाँ पे फ़र्स्ट क्वेश्चन है हमारा what information is given by the bar graph ये जो बार ग्राफ है, उसे हमें क्या इंफॉर्मेशन मिल रहा है? तो इंफॉर्मेशन हमें क्या मिल रहा है? Number of trees planted in a city in the year two thousand seventies ये हमें इस बार ग्राफ से इंफॉर्मेशन मिल रहा है कि कितने नंबर ऑफ़ ट्रीज प्लांट हुए थे एक सिटी में इन the year two thousand seventies तो हमारी इंफॉर्मेशन क्या हुआ? Number of trees planted in a city in the year 2017 next question है how many trees were planted all together in 2017 कितने number of trees all together मतलब सारे मिलाकर 2017 में कितने ट्रीज प्लांट हुए थे? तो क्या करेंगे? सबको ऐड कर देंगे। That is nine people हुआ नाइन्टी शाहतूत हुआ हंड्रेड बरगद वन थर्टी जामुन one forty अमलतस one fifty neem two hundred neem is one ninety Ashok is two hundred ten babool is two hundred ten and gulmohar is two hundred twenty. जब ऑल टुगेदर निकालना है तो क्या करेंगे सबको? सारे नंबर्स को ऐड कर देंगे। फिर है how many neem trees were planted neem trees कितने प्लांट हुए थे? तो नीम का कहाँ है? नीम is here तो नीम का नंबर कितना दिया हुआ है? नीम is 190 plants ठीक है? वन नीम का क्या आ गया? 190 next is how many more gulmohar trees than amaltas trees were planted क्या ये? How many more gulmohar trees than amaltas trees were planted amaltas tree के मुकाबले गुलमोहर ट्री कितना ज़्यादा प्लांट किया गया था? अमलतस के मुकाबले गुलमोहर कितना ज़्यादा प्लांट किया गया था? तो अमलतस कितना है? Amaltas is 150 and gulmohar is 220 तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आया? ये पूछ रहा है कि अलमलतस के मुकाबले गुलमोहर जो है कितना ज़्यादा प्लांट किया गया था? This is 150 this is 220 मतलब 70 ट्रीज ये 70 नंबर ऑफ़ ट्रीज ये ज़्यादा था gulmohar. Next is again name the tree which has planted which was planted maximum in number कौन सा ऐसा ट्री है जो सबसे ज़्यादा प्लांट किया गया था? तो कुछ चीज़ का ग्राफ सबसे ऊपर है, जिस चीज़ का ग्राफ सबसे ऊपर होगा मतलब वो हाईएस्ट होगा। तो किस चीज़ का ग्राफ सबसे ऊपर है? 220 220 किसका है? गुलमोहर का।
Next is what is the ratio of number of jamun trees planted to the number of shahtoot trees planted. जामुन और शाहतूत का हमें क्या निकालना है? रेशियो निकालना है। तो जामुन का कितना है? 140 एंड शाहतूत का कितना है? शाहतूत इज 100। तो इसका हमें रेशियो निकालना है। यहाँ पे पहले क्या 140 क्यों लिखे? क्योंकि पहले किस चीज़ का नंबर लिखना है? जामुन ट्री का लिखना है। तो जामुन tree is 140 and शाहतूत इज, शाहतूत दिया हुआ है 100। तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करेंगे, 0 से 0 कटा, ये 7 टाइम्स में, ये 5 times, that is 7 ratio 5। I hope students that you have understood this, uh, how to answer the graph, and in next videos we'll be learning how to represent any information on graph paper. किसी भी इंफॉर्मेशन को ग्राफ पेपर पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। That's all for today. Thank you.